Hello friends, this is Harvinder Singh and welcome to the YouTube channel Learn with Harvinder Sir अथे इस वीडियो विचा सी करांगे 12th class PSCB English दा चैप्टर जिस दाना है हसन्स attendance problem दोस्तो इस गल्दा त्यान रखो कि एक explanation and summary वीडियो है जिस विचा सी चैप्टर दी explanation and summary नूँ कवर किता है पर जे आप सारे आने साड़े नारिस चैप्टर दे question answers करने है short question answer, long question answer, objective questions तासी उनना दिया अलग तो वीडियोस बनाईया हन चिनना दे लिंक थेले description box विच दित्ते गए हन तेस लेसन दी पूरी तरह त्याहरी दे लई आप सारे विद्यार्थी उनना वीडियोस नूँ जरूर देखो ते जे आजे तक आप सारे आने YouTube चैनल Learn with Harvinder सार नूँ सब्सक्राइब नी किता ते चैनल नू सब्सक्राइब जरूर करू ताकि नम्यां वीडियोस अप सारे आनों समय से प्राब छोड़ सक बाद स्थोजरू कर नेक कम किता है कि करनाटका दे हर गौर्मेंट स्कूल विच कंप्यूटर रहते लैब्रेरी फिसलेटी नूँ प्रोवाइट करवाया ते हो इस पार्ट विचो की लिख दें इस पार्ट विच सुधा जी लिख दें कि मैं काफी साल लां तो एमसीय दे स्टूडेंट्स नुँ बेंगलोर दे कॉलेज विच पढ़ा रही हैं ते काफी स्टूडेंट्स नाल में इंटरेक्ट की था पर उन्हा विच वो कुछ में नु याद रहागे याद क्यों रहागे वो हैसलेटी याद रहागे कि वो पढ़ाई विच ब्रिलियंट सी ते उसी मेंबरी वी काफी चंगी सी ते बहुत ही रिच फैमली तो सिगा ते माप योदा हो इकला बच्चा सिगा ते काफी समय तक सुधा मूर्ती जी नु उस बारे पता ही ना लगा क्यों नहीं पता लगा विकॉस हार्डली एवर प्रेजेंट इन दे क्लास विव कदे करदा कि सुधा जी मना करना भी मुश्किल हो जांदा तो यह कहनदा हसन यू कन पाड़न वी तो और इस हुमन तो फॉर्गेव इस डिवाइन कि अपनी मेंड़ा उनु कहनदा कि तुसी मेंनों माफ कर सकते हूं कि बंदा गलतिया करदा ही है पर जड़े परमात्मा वर्गे बंदे हुन देने जड़े डिवाइन लोग हुन देने ओं माफ कर देने कि हम तौड़े तो ही सिख्या है ते उपर वो क्लास विच हमेशा फस्ट क्लास तो पास हुन्दा भी उस दे नंबर हमेशा सट परसेंट तो वद्द अन्दे सी हर समेस्टर विच उज़ा ही हाल सी कि अबर हमेशा कोई वख्रा रिजन देन दें ते सुदा जी नू लगदा कि हर वारी सच बोल रहा है ते होया कि कि एक वर उस्टे पहरें नू बुलाया गया माप्यों बुलाया गया अटेंडनेंस क्योंकि उस्टे कट रहन दे सी ते हसन दा फादर है काफी बीजी रहन दा स ते उसने क्या कि एक उमर तो बाद है बच्चे मापयो दे गल नी सुन दे ते अपनी लाइफ वेच आपी सिख जेगा बट इस मदर वोज इन टीर्स पर जड़ी हसन दी माया काफी रोरी सी ते उसने वह संदी माने आद से कि हसन पूरी-पूरी रात गाने सुन दाया चैट रहा हुए जाए ते निन अर्गूमेंट बेट्वीन दा पेरेंट्स कि मां पर आपस विची आर्गूमेंट होगी ते पिता केंदा है कि तु उसने ताइम स्पेंड कर किया तेरी डूटी है ते मां केंदी है पिता नो के पैसे कमाना ही सब कुछ नहीं हुंदा तिन दो उस अपने बच्चेया दे नाम करने हाउस वार्मिंग रहा प्रवेश थे सुधा जी आए कोशिश कर दे कि उत्थे जान फंक्शन से टेंड करन क्योंकि बच्चेया दा प्यारी उन्ना देली स्ट्रेंथ सीगी यह काफी काइंट टीचर सीगे ते स्टुडेंट्स नू भी अपन चांद से छुदाजी काफी बीजिश है उन्नाने क्या की यह कि उन्ना हिए कि मेरे को लिए समाँ नहीं है तो आठाए स्टुडेंट्स ने हुन स्टूडेंट्स न वह स्टुडेंट्स का यह सब्स्राइब नां मिलना च्वर्ण देंग कि मैडम तुसी मिल नूप्वईर तिसी सारे स्टूडेंट्स नो किस तरह पचांड सकते हो जए तुसे खिड़की तो देखो ता अनो पूरा बाहर नजर आ सकते है पर जए तुसे बारों देखो तो अन्हों यह नहीं पता लगेगा वी अंदर की गी है ते ऊब आ कंदे जड़ा स्टूडेंट्स हुंदे ते और कंदे कि मैडम आवज देख शीने फिर उसनों पर चांड लिए फेर सब्सक्रूब जहलें तरह किस थरा यूसफुल इन टीचिंग फिजिक्स चमिस्ट्री एंद मैज यूसफुल फर बोट टीचर्स एंद सुडेंट्स की मैं सौफवेर वेच रहां जो कि फिजिक्स केमिस्ट्री अते मैज मैथमेटिक्स टीच करन विच है यूसफुल होसकदा कि मैंने लिए जड़ा सौफवेर काफी इंटरस्टा हो सकता जी एक लिखो देन कि लगाशन वरिन हाइब पोजिशन इंस वर यूसान और सौफवेर इंडरस्ट्री विच बहुत यूच्छा मकाम है हासिल कर चुक है सब्सक्राद नहीं पाफिस पलेट जांदा सब्सक्राइब नियुक्त पर नोलेज नहीं सी तो नहीं प्रोपर नोलेज नहीं सी तो नहीं पास नहीं सुल पिपना चैप्टर फट्रेंट कोश्चन से नर्ड्स कि आजन नर्ड्स नर्ड्स के विए बच्चे भी आगा था चाहएं पड़ीं पर्सनेलेटी लोगाथ मिलियनेर बन गए हैं जिंदकी विच बहुत उच्छा मकाम हासिल कर चुके हैं अमीर हो गए हैं ते ऑफिस विच वी मेरे चगडालू बिहेवियर करके मिननों कोई पसंद नहीं सी करदा ते मैं ओफिस वी लेड जन्दा सी आपॉइंट्मेंट मैं किसे नों दिन दा ते मैं म पसंद ने सी करदा ते हुँन सुदा जी कहां दे हैं कि अपनी गलतिया दा पता है और यह जोड़ी जन्दा प्र प्रवाणिया आधता नहीं हो बड़ी मुश्किल ना जान दिया ने ते फिर उस सबस्दा जी कहां दे हैं कि नथिंग इस इंपॉसिबल इन लाइफ वी ला कि तवानु सिर्फ विलपा थे जजबा होना चाहिदा चाहिए यह सुदा जी बाद आणी कि यॉट आवेर डॉट फूल पोटेंशल कि आपेंशल नो समझाओं दे हैं कि वड़ी लोग मापयो ते यापक सुदेंट्स नू एक अन्दियां कि तुसी चंगी तरा पढ़़ो तो चाहूं देंगे श्टूएंट्स ने उन्हा तो भी वदिया लाइफ है जी सकन फिर सुधाजी एक अंदयान हसन नो समझांदेंगे एक्सिलेंस दस नोट कम बाइग्सिलेंट बढ़ प्रेक्टेस जड़ी एक्सिलेंस एक्सिलेंस परफेक्टेस नहीं आदी पर ते प्रे देख्षन आजागी ते होई सुधाजी है घ्रसन नोहीं समझा रहे ने ते हुण है अगल नू समझ जंदे ते सुधाजी एक लिख देंकि हुण अखविच चमक सी कि हसन नू हसन दी अखविच काफी चमक सी ते ओं कि कहन दा यह सब ट्राइम हां जी मैडम मैं पूरी कोश लाइफ वी ते सक्सेस्फल वी हो चुक्या होएगा ते इस तरह कहानी कहतम हो जान दी यह जिस दर लाइविच प्रणी चाहिए लगातार रहा ड़ेगुलरली अटेंट करनिया चाहिए ते ज़ब यह सी रैगुलर पढ़ाई करांगे चंगी तरह क्लास एंट करांगे ते दोस्तो ऐसे कि तो अड़े कहाणी हसन्स अटेंडन्स प्रॉब्लम में नू पुरी उमीद है कि आप सारे अनुए कहाणी बहुत ही चंगी तरह समझा आगे हो नी अगले वीडियो वेच असी एस कहाणी धे question answer करांगे